नमस्कार दोस्तों, देखिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर शर्ट का शोल्डर ज़्यादा है और चेस्ट कम है तो किस तरह मार्किंग में चेंज करना पड़ता है, ये मैं आज इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो ये देखने के पहले देखिए शोल्डर और चेस्ट का रिलेशन किस तरह होता है ये देखेंगे। जैसे चेस्ट समझो बत्तीस इंच है तो शोल्डर जनरली सोलह इंच का होता है। चेस्ट अगर बत्तीस है तो चेस्ट अगर चौंतीस इंच का है तो शोल्डर उसका सत्रह इंच आएगा। चेस्ट अगर छत्तीस इंच का है तो शोल्डर अठारह इंच का आएगा। चेस्ट अगर चालीस का है तो शोल्डर जनरली बीस इंच का आएगा। ये जनरल मेथड है। अगर आपने मेजरमेंट गलती से एक लिया और एक नहीं लिया तो आप इस तरह से मेजरमेंट, एक मेजरमेंट है तो दूसरा निकाल सकते हैं। ये कोई फिक्स फार्मूला नहीं है, लेकिन एक जनरल आपको एक आइडिया मिलता है कि चेस्ट अगर बत्तीस का है तो अप्रॉक्सीमेटली शोल्डर सोलह का होगा। जितना भी चेस्ट है उसका आधा उसका शोल्डर होता है। अगर चेस्ट छत्तीस का है तो शोल्डर होना चाहिए अठारह। और कोई कस्टमर देखिए इस तरह के होते हैं, अठारह का शोल्डर होता है लेकिन चेस्ट होता है चौंतीस इंच का। तो इस केस में आपको ये मालूम पड़ेगा कि शोल्डर ज़्यादा है चेस्ट कम है। छत्तीस का चेस्ट होना चाहिए इस शोल्डर के लिए, तो चेस्ट कम है इसका मतलब होता है ये जो कस्टमर है शोल्डर इनके बाहर निकले है और चेस्ट में वो दुबला पतला है ये कस्टमर, इससे ये पता चलता है। तो इससे ये जो रिलेशन है शोल्डर और चेस्ट का, ये रिलेशन अगर आपको मालूम है तो इससे आपको बिना कस्टमर की बॉडी देखते ही आपको कि किस टाइप की बॉडी है कस्टमर की, इससे पता चलता है। देखिए यहाँ चौंतीस इंच का चेस्ट है तो अठारह इंच का शोल्डर है, यानी कि चेस्ट के हिसाब से शोल्डर बड़ा है। ठीक उसी तरह देखिए अगर छत्तीस इंच की चेस्ट है तो इसे अठारह इंच का शोल्डर चाहिए, लेकिन अगर शोल्डर बीस इंच का है तो इससे पता चलता है शोल्डर ज़्यादा बाहर निकला है और चेस्ट इसके हिसाब से कम है। और देखिए बिल्कुल इससे उल्टा आपको मैं समझाने के लिए ये बताता हूँ।
अगर 36 इंच की चेस्ट है और 17 इंच का शोल्डर है तो इससे ये पता चलता है ये शोल्डर 18 का होना चाहिए तो 17 का है, इसका मतलब है शोल्डर थोड़ा कम है चेस्ट के हिसाब से, यानी कि ये जो चेस्ट में ये थोड़ा हेल्दी है, शोल्डर कम है। इस तरह ये मेजरमेंट से आपको कस्टमर की बॉडी की जो बनावट है आपको मालूम होती है। तो मैं आज इस वीडियो में यही बताऊंगा, अगर चेस्ट कम है शोल्डर ज़्यादा है तो किस तरह मार्किंग करनी पड़ती है। तो देखिए एक एग्जांपल के लिए मैं 18 इंच का शोल्डर बताऊंगा। देखिए 18 इंच का आधा 9 इंच, तो यहाँ मार्क करेंगे 9 इंच पर। और देखिए समझो चेस्ट है 18 के लिए 36 इंच का चेस्ट होना चाहिए, तो पहले जो रेगुलर साइज़ है उसका मार्किंग करेंगे। देखिए 18 इंच का शोल्डर, 36 की चेस्ट, तो ये यहाँ 36 का चौथा हिस्सा 9 इंच। ये बाकी जितनी भी लूजिंग देना चाहोगे उतना दीजिए। और देखिए ये जो चेस्ट का मार्क है इससे हम रेगुलर मार्किंग में क्या करते हैं, 1 इंच माइनस करते हैं। और ये यहाँ देखिए शोल्डर समझो 2 इंच डाउन है, ये 18 शोल्डर के लिए है। तो देखिए इस तरह ये मार्किंग होगा, इस तरह ये रेगुलर मार्किंग 18 इंच का आधा 9 इंच शोल्डर के लिए, और ये चेस्ट 36 इंच का इस तरह मार्किंग होगा। जब 18 इंच का शोल्डर है और चेस्ट 34 इंच का है तो देखिए मार्किंग कैसा चेंज होगा। 34 का चौथा हिस्सा 8.5 इंच, ये देखिए यहाँ ये 8.5 इंच, इसमें माइनस 1 इंच करेंगे इस तरह। अब देखिए ये ग्रीन मार्क है, ये नया मार्क है, चेस्ट कम और शोल्डर वही 18 इंच। तो देखिए फिर इस तरह चेंज होगा, इस तरह चेंज होगा। देखिए ये चेस्ट लाइन है। अब देखिए ये जो पीला मार्क है 36 इंच चेस्ट के लिए और 18 इंच शोल्डर के लिए। अब देखिए ये जो ग्रीन मार्क है, देखिए 34 इंच चेस्ट के लिए और वही शोल्डर 18 इंच, तो ये दोनों में इस तरह डिफरेंस होगा। अब देखिए ये जो 36 इंच का पीला मार्क है इसे आगे 1 इंच चौथा हिस्सा होता है और ये लूजिंग है, ठीक उसी तरह ये ग्रीन वाला मार्क है, ये 34 इंच का चौथा हिस्सा माइनस 1 इंच का यहाँ मार्क लगाया और ये शोल्डर और ये इस तरह जोड़ के ये मार्क नया किया। अब देखिए ये जो पीला वाला मार्क है इस तरह हम यहाँ से देखिए कर्व लगाते हैं। ये देखिए इस तरह ये आर्म होल का कर्व लगाते हैं। अब देखिए ये वही शोल्डर अठारह इंच का, लेकिन चेस्ट कम है चौंतीस इंच। तो देखिए यहाँ चेस्ट का चौथा हिस्सा और लूजिंग समझो पौने दो इंच यहाँ मार्क। तो इस कम चेस्ट वाले आर्म होल के लिए देखिए इस तरह कर्व आएगा। ये देखिए इस तरह, और ये फिर यहाँ इसे अठारह इंच शोल्डर के लिए जो मार्क है वहाँ मैच करेंगे इस तरह। तो ये फ़र्क होता है चेस्ट कम होने से। ये जो लाइन है ये अंदर अंदर जाती है, यहाँ अपनी तरफ आएगी, और जैसे जैसे चेस्ट बढ़ेगी और शोल्डर वही रहेगा तो ये लाइन आगे आगे जाएगी। अब देखिए मैंने अठारह इंच शोल्डर के लिए ये ग्रीन वाला चौंतीस इंच का मार्क बताया और ये येलो वाला छत्तीस इंच के लिए बताया। और तीसरा जो मार्क है देखिए वही शोल्डर अठारह इंच का, लेकिन अड़तीस इंच की चेस्ट है, तो समझो इस तरह मार्क आएगा। देखिए अड़तीस का चौथा हिस्सा आएगा साढ़े नौ इंच। तो देखिए ये यहाँ साढ़े नौ इंच पर एक मार्क करेंगे। ये देखिए साढ़े नौ इंच पर एक मार्क करेंगे, माइनस एक इंच लेंगे हमेशा की तरह। ये देखिए यहाँ, और फिर ये इस तरह ये अठारह इंच शोल्डर के लिए ये जो मेन पॉइंट है वहाँ से इस तरह ये स्ट्रेट लाइन, ये साढ़े नौ इंच। देखिए यहाँ साढ़े नौ इंच के आगे दो इंच का समझो ये लूजिंग है। ये साढ़े नौ इंच एक इंच पीछे मार्क किया। तो इस तरह देखिए एक दो और तीन, जैसे जैसे चेस्ट बढ़ेगा वैसे वैसे ये मार्क आगे आगे जाएगा, जैसे जैसे चेस्ट कम हो जाएगा वैसे वैसे ये मार्क इस तरह पीछे आएगा। अभी देखिए इससे भी अगर ये मैंने ये देखिए ये ये साढ़े आठ इंच चौथा हिस्सा चौंतीस का, तो ये मार्क है चौंतीस इंच के लिए। अगर बत्तीस इंच का चेस्ट है देखिए, तो ये देखिए आठ इंच यहाँ मार्क आएगा चेस्ट का, माइनस एक इंच कर लेंगे। और फिर यहाँ से इस तरह ये बत्तीस वाले चेस्ट के लिए ये नया मार्क आएगा यहाँ।
और आगे देखिए इसके आगे जितना भी लूजिंग दोगे, देखिए पौने दो समझो लूजिंग दिया, तो देखिए इस तरह ये नॉर्मल कर दे के इस तरह नया मार्क आएगा। देखिए ये देखिए ये, ये मार्क है, ये देखिए बत्तीस इंच चेस्ट के लिए, देखिए आठ चौक बत्तीस, ये बत्तीस इंच की, बत्तीस इंच चेस्ट के लिए ये मार्क, माइनस वन इंच यहाँ एक मार्क लगाया, शोल्डर और ये मार्क जोड़ दिया और ये यहाँ से ये नॉर्मल कर दिया आर्म होल का। तो ये बत्तीस इंच के लिए है और ये कर्व चौंतीस इंच के लिए, ये छत्तीस इंच के लिए और ये अड़तीस इंच के लिए। इस तरह एक दो तीन चार, चार साइज़ के मैंने चेस्ट वही शोल्डर के लिए, लेकिन चेस्ट अलग अलग, शोल्डर एक ही लेकिन चेस्ट की चेस्ट की साइज़ चार अलग अलग है, बत्तीस से लेकर बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस और अड़तीस। तो इस तरह ये कर्व चेंज होते जाएंगे। ये, ये आपको आर्म होल डाउन करना ये आपके हाथ में है, कितना लूजिंग देना है, लेकिन मैंने सिर्फ ये लाइन किस तरह पीछे आएगी और किस तरह आगे जाएगी, कर्व का शेप कैसे बदलेगा ये दिखाया है। इसके साथ देखिए, इसके साथ साथ यहाँ इस तरह चार साइज़ के लिए आधा आधा इंच आर्म होल डाउन भी होगा। तो आपको इस तरह ये फिटिंग के अनुसार आर्म होल लाइन भी डाउन करनी पड़ेगी। तो दोस्तों आज का वीडियो का सब्जेक्ट यही था कि एक ही शोल्डर लेकिन उसी शोल्डर के लिए अलग-अलग चेस्ट अगर है तो किस तरह मार्किंग की जाएगी, ये मैंने आज की इस वीडियो में बताया। तो दोस्तों इस तरह के कस्टमर भी आते हैं जिनका शोल्डर बहुत बाहर निकला होता है, फैला हुआ होता है, लेकिन चेस्ट में वो दुबले पतले और कम साइज़ होती है। इनके लिए आपको ये, ये जो लाइन है ये मेन अंदर लेनी पड़ती है कम चेस्ट वालों के लिए। और इस पॉइंट से अगर शोल्डर वही है और चेस्ट का साइज़ बढ़ता है तो आपको ये लाइन उस तरह आगे आगे बढ़ानी पड़ती है और उसी हिसाब से ये आर्म होल कर देना पड़ता है। बाकी देखिए जिस तरह ये चौथा हिस्सा होता है चेस्ट का, उसी तरह देखिए कमर का चौथा हिस्सा लेके फिर बाकी का मार्किंग जो होता है वो रेगुलर होता है, ये मेन बदलाव होता है। बाकी का जो मेज़रमेंट है, चौथा हिस्सा लेना, हिप का चौथा हिस्सा प्लस लूजिंग, वेस्ट का चौथा हिस्सा प्लस लूजिंग, इरेगुलर हमेशा की तरह मेथड है, लेकिन यहाँ आपको इस तरह चेंज करना पड़ता है। तो दोस्तों इस वीडियो में यही था। आपको अगर कुछ प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए, कमेंट में मैं जवाब दूंगा, नहीं तो उस पर मैं वीडियो बना के आपका प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो ऐसे ही आपको अलग-अलग वीडियो अगर देखने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। ये पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।